हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C wifi study पर। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सभी बच्चे ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज इस क्लास में 10 सितंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। और ये सभी प्रश्न हमारे पास भेजे हैं कुलदीप वर्मा अयोध्या से, आकांक्षी सिंह गोरखपुर से, रोहित कुमार निगोही शाहजहांपुर से, तुषार मलिक मुजफ्फरनगर से, रविकांत सिद्धार्थ पटेल अंबेडकर नगर से और दीपेंद्र ने। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें प्रश्न भेजे हैं। और आप लोग भी जब भी आपका एग्जाम हो अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें ताकि हम उन प्रश्नों को अपनी क्लास में डिस्कस कर पाएँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बट इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, जिन बच्चों का ट्रिपल सी का एग्जाम नवंबर में होने वाला है, आप सभी के लिए हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर ट्रिपल सी नवंबर का न्यू बैच लॉन्च हो चुका है। और यहाँ पर आप सभी आज से यानी कि आज दोपहर से ही यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो गए हैं, तो आप सभी इस बैच के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लास मंडे टू सैटरडे मिलेंगे, जिसका समय होगा 9 पीएम, यानी कि यहाँ पर आपको डेली 9 बजे क्लास मिलेगी और ये क्लास आपकी मंडे टू सैटरडे होगी। इस बैच की जो वैलिडिटी है वो सिक्स मंथ की रहेगी, यानी कि छः माह तक आप ये सारे क्लास कर सकते हैं। जो भी पीडीएफ यहाँ पर इस बैच में रहेंगे तो सारे के सारे छः माह तक आप एक्सेस कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। इस बैच का प्राइस है चार सौ उनचास रुपये, लेकिन अभी आपको तीन सौ उनचास रुपये में ये बैच मिल जाएगा और ये ऑफर आपका सीमित समय तक ही मान्य होगा। यहाँ पर जो आपको क्लास है वो 20 सितंबर से मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। अभी आज एक इंट्रोडक्शन क्लास होगी इसी बैच के लिए जो कि 9 बजे रहेगी, यानी कि 9 पीएम पर आज एक इंट्रोडक्शन क्लास होगी, जिसमें पूरा विस्तृत आपको जानकारी दी जाएगी कि इस बैच में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा और क्या कुछ यहाँ पर और नया नया ऐड किया गया है आप सभी के लिए। ठीक है, अगर आपने ट्रिपल सी का एग्जाम दिया है और आप किसी कारण से ट्रिपल सी एग्जाम में पास नहीं हो पाए हैं, क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। निश्चित आपको इस बैच को ज्वाइन करने के बाद सफलता मिलेगी और आप ट्रिपल सी एग्जाम को एक अच्छी ग्रेड में पास कर पाएंगे। ठीक है, इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से आप इस मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आपको Google playstore पर सर्च करना है ट्रिपल सी वाई फर्स्ट और वहां से भी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद में इस बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आप सभी के सामने आ चुका है और यहाँ पर बताना है यूएसएसडी सेवा का लाभ किस कोड से ले सकते हैं, यानी कि यूएसएसडी सेवा का लाभ लेने के लिए कौन सा कोड आपको डायल करना होता है। यूएसएसडी का फुल फॉर्म क्या होता है? अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है। और इस सेवा का लाभ लेने के लिए कौन सा कोड डायल करना होता है? तो स्टार डबल नाइन हैश। आपको ध्यान रखना है स्टार डबल नाइन हैश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको बताना है बिटकॉइन के फाउंडर कौन है? बिटकॉइन के फाउंडर आपको बताने हैं। तो क्या होगा यहाँ पे सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सतोशी नाकामोटो बिटकॉइन के फाउंडर है। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है, आप सभी को ध्यान रखना है और इसके फाउंडर हैं सतोशी नाकामोटो। आपको बताना है इंस्टाग्राम किस वर्ष लॉन्च हुआ, मींस इंस्टाग्राम कब लॉन्च हुआ था? 2000, 2010, 2014 या 2016 में। तो क्या होगा यहाँ पे सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 2010 में आपका इंस्टाग्राम लॉन्च हुआ था। इंस्टाग्राम है क्या? एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। सोशल नेटवर्किंग साइट आपकी इंस्टाग्राम है और अधिकांश आपसे सवाल होता है कि ऐसी कौन सी सोशल नेटवर्किंग साइट है जहां पर केवल फोटो शेयर कर सकते हैं, तो वो है आपका इंस्टाग्राम। ऑप्शन नंबर यहां पर वी होगा। 2010 में ये लॉन्च किया गया था। एच एम डी का फुल फॉर्म आपको बताना है। एच एम डी का फुल फॉर्म क्या होता है? और जो भी बच्चे क्लास में प्रेजेंट हो चुके हैं आप सभी जल्दी से क्लास को भाई शेयर करो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएं। एच एम डी का मतलब हो जाएगा यहाँ पर हेड माउंटेड डिस्प्ले। ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट होगा, हेड माउंटेड डिस्प्ले। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव में बताना है लिब्रे ऑफिस में स्टाइल चेंज के लिए शॉर्टकट की बताइए। अगर आप लिब्रे ऑफिस में स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो क्या शॉर्टकट की होती है? या कई बार ऐसे पूछते हैं कि लिब्रे ऑफिस में स्टाइल के लिए कौन से शॉर्टकट के इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा? Option number V, F eleven इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ऑप्शन हमारा we correct हो जाएगा। क्या हार्डवेयर और यूजर के बीच सॉफ्टवेयर कार्य करता है? क्या हार्डवेयर और यूजर के बीच सॉफ्टवेयर कार्य करता है? ट्रू फॉल्स में आपको जवाब करना है, तो यहाँ पर क्या होगा आपका राइट आंसर, जल्दी से बताना है। तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा यहाँ पे पहला करेक्ट हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। और इस प्रश्न में आपको बताना है एस ई टी सेट की फुल फॉर्म क्या होती है। एस ई टी सेट की फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखिए जो भी फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आती हैं वो आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ही बतानी होती है, है ना, क्योंकि उसी से संबंधित आपके यहाँ पर ऑप्शन दिए होंगे तो उसी में से आपको सेलेक्ट करना होता है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक ही जो आपका शॉर्ट फॉर्म है उसके कई फुल फॉर्म हो सकते हैं, लेकिन अधिकांश जो आप आपके ट्रिपल सी एग्जाम में सवाल होगा वो कंप्यूटर से संबंधित ही होगा, वो फुल फॉर्म कंप्यूटर से संबंधित ही आपसे पूछी जाएगी। ठीक है, तो एस ई टी का मतलब क्या हो जाएगा? सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन, ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा, सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन आपका राइट आंसर होता है। और यहाँ पर आपको बताना है पॉस का फुल फॉर्म क्या होता है, पी ओ एस का पूरा नाम आप सभी को बताना है क्या हो जाएगा। तो पीओएस का मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल, ऑप्शन हमारा हो जाएगा पहला, पॉइंट ऑफ सेल इसका फुल फॉर्म होता है।
यहाँ पर आपको बताना है आयकर सेतु ऐप किस उद्देश्य के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आयकर सेतु ऐप किस उद्देश्य के लिए इस्तेमाल होता है? एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, इनकम टैक्स या इसमें से कोई नहीं। तो क्या होगा आपका सही जवाब? आपको ध्यान रखना है आयकर सेतु ऐप इनकम टैक्स के लिए इस्तेमाल होता है। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, इनकम टैक्स। ठीक है, कंप्यूटर से कोई भी डिलीट की गई फाइल कहाँ पर स्टोर होती है? अगर आप किसी भी फाइल को कंप्यूटर से डिलीट कर देते हैं तो वो फाइल आपकी कहाँ पर स्टोर होती है? कंप्यूटर पर अगर आप कोई भी फाइल को डिलीट करते हैं तो वो फाइल कहाँ पर जाएगी? रिसाइकल बिन में जाएगी। ऑप्शन हमारा हो जाएगा वी, है ना, रिसाइकल बिन में आपकी स्टोर हो जाती है। आपको बताना है ट्विटर में ट्रेंडिंग टैग कौन सा है। इसमें से ट्विटर में ट्रेंडिंग टैग कौन सा है? क्या होगा इसमें राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है और यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, हैश। ठीक है, ये होता है ट्विटर में ट्रेंडिंग सिंबल, आपको ध्यान रखना है। जब AEPS का इस्तेमाल करते हैं तब बायोमेट्रिक की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि जब आप AEPS, इसका मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, तो आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम का जब आप इस्तेमाल करते हैं तो बायोमेट्रिक की आवश्यकता होती है। ट्रू फॉल्स में आपको बताना है क्या होगा। तो बिल्कुल आपका सही जवाब है ऑप्शन पहला हो जाएगा। जब आप AEPS का इस्तेमाल करते हैं तो बायोमेट्रिक की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले ग्राफिक्स का इस्तेमाल किस ब्राउजर ने किया? मीन्स सबसे पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है? सबसे पहले ग्राफिक्स का इस्तेमाल किस वेब ब्राउजर ने किया? ऑप्शन हो जाएगा मोजाइक। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। इस प्रश्न में आपको बताना है क्रेडिट कार्ड होता है plastic money, hard money, soft money, none of these. तो क्रेडिट कार्ड कैसा होता है? प्लास्टिक मनी होता है, हार्ड मनी होता है, सॉफ्ट मनी होता है, इसमें से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन पहला प्लास्टिक मनी होता है आपका क्रेडिट कार्ड, या क्रेडिट कार्ड को प्लास्टिक मनी भी बोला जाता है, आप ऐसा बोल सकते हैं। यहां पर बताना है लुभावने मेल को ओपन करना चाहिए, लुभावने मेल को ओपन करना चाहिए, ट्रू फॉल्स में जवाब करना है। क्या होगा इसमें राइट आंसर? क्या लुभावने मेल को ओपन करना चाहिए? तो ये फॉल्स है, ओपन नहीं करना चाहिए मीन्स। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? फॉल्स होगा। आरटीजीएस किस वर्ष आया, मीन्स किस वर्ष लॉन्च किया गया, यह सवाल काफी एग्जाम में पूछा जा रहा है। इसका मतलब होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो आरटीजीएस कब आया या कब लॉन्च हुआ? यहाँ पे हो जाएगा 2004 में, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, 2004 में। और अगर आपसे पूछते हैं एनईएफटी कब आया, तो एनईएफटी 2005 में आया। ठीक है, ये ध्यान रखना है। निम्न में सही क्रम बताओ, सही क्रम आपको बताना है। केबी, जीबी, एमबी, टीबी, फिर जीबी, एमबी, टीबी और केबी, केबी, एमबी, जीबी और टीबी, फिर टीबी, केबी, जीएम और एमबी। यहाँ पर क्या होगा? जीबी होना चाहिए। ठीक है, तो जीबी होगा ये। अब सही क्रम आपको बताना है क्या होगा।
देखो सबसे पहले क्या होगा, यानी कि सबसे छोटा यहाँ पे क्या है, केबी है, तो सी हो जाएगा। केबी के बाद एमबी आएगा, फिर जीबी आएगा, फिर टीबी आएगा। किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट और टेराबाइट। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। क्या स्प्रेडशीट में कॉलम छोटे बड़े हो सकते हैं? स्प्रेडशीट में जो कॉलम होते हैं उनको आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? स्प्रेडशीट में कॉलम छोटा बड़ा हो सकता है। देखिए यहाँ पर ये ट्रू होगा, ऑप्शन पहला करेक्ट होगा, क्योंकि हम कॉलम का जो साइज है वो छोटा और बड़ा कर सकते हैं। कॉलम को छोटा बड़ा हम कर सकते हैं। कैसे? जैसे हमारे पास कॉलम कुछ इस प्रकार से होते हैं, ये तो हमारी रो होती हैं जो बड़ी लाइनें होती हैं, और ये कॉलम होते हैं। जैसे मान लिया हमारा कॉलम नंबर ए है, कॉलम नंबर बी है, कॉलम नंबर सी है। तो देखो ए कॉलम को हमने छोटा कर दिया, इसकी लेंथ अगर आप देखेंगे जो हमारा इसमें विड्थ है वो आप देखेंगे, फिर इसका आप बढ़ा सकते हैं, अगले का बढ़ा सकते हैं, तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी कॉलम को हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। किसी कॉलम को छोटा कर देंगे, किसी कॉलम का साइज को और बड़ा कर देंगे, तो छोटा बड़ा हम कर सकते हैं। F1 से F6 तक के लिए सही रेंज बताइएगा। F1 से F6 तक के लिए एक सही रेंज क्या हो सकती है? देखो हमने आपको पहले ही बताया था रेंज के लिए कौन सा ऑपरेटर इस्तेमाल होता है, कॉलन का इस्तेमाल होता है। तो कॉलन यहाँ दिया गया है, ऑप्शन बी हमारा हो जाएगा। F1 colon F6 ये सही रेंज है F1 से F6 तक की, ठीक है। सीपीयू का दूसरा नाम माइक्रो प्रोसेसर होता है। सीपीयू का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो सीपीयू का दूसरा नाम है माइक्रो प्रोसेसर, क्या ये सही है? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट होगा, ट्रू हो जाएगा। ब्राउजर में प्रयोग होने वाला प्रोटोकॉल कौन सा है? ब्राउजर में इस्तेमाल होने वाला प्रोटोकॉल IMAP, POP, HTTP या फिर SMTP। तो बताइएगा यहाँ पे क्या होगा आपका राइट आंसर। ब्राउजर में प्रयोग होने वाला प्रोटोकॉल कौन सा है? देखिए IMAP, POP और SMTP का इस्तेमाल कहाँ होता है? मेल के लिए होता है, है ना, मेल के लिए इस्तेमाल होता है। और HTTP है आपका जिसका इस्तेमाल ब्राउजर में होता है। तो HTTP आपका सही जवाब होगा, hyper text transfer protocol. Option number C यहाँ पे करेक्ट है। आपको बताना है क्रेडिट कार्ड का जनक कौन है? क्रेडिट कार्ड का जनक कौन है ये आपको बताना है। तो सही जवाब है ऑप्शन बी जॉन बिगिंस। आपको ध्यान रखना है जॉन बिगिंस ये हैं क्रेडिट कार्ड के जनक या फिर फाउंडर। डिजी लॉकर किस पर काम करता है? Aadhaar card, PAN card, voter card या इसमें से कोई नहीं। इसका मतलब यह है कि डिजी लॉकर का इस्तेमाल करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? तो आपको पता है आधार कार्ड आवश्यक है, ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा। डिजी लॉकर किस पर काम करता है? आधार कार्ड पर काम करता है, ऑप्शन हमारा पहला होगा। यानी कि अगर आप आधार कार्ड नहीं लगाते हैं तो फिर आप इस सेवा का लाभ नहीं ले सकते हैं।
एक बार में कई लोगों को ईमेल किया जा सकता है। क्या आप एक बार में कई लोगों को मेल भेज सकते हैं? एक साथ में अगर आप कई लोगों को मेल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसका मतलब ऑप्शन पहला हमारा करेक्ट होगा। लिब्रेऑफिस इंप्रेस में न्यूनतम जूम साइज कितना होता है? लिब्रेऑफिस इंप्रेस में न्यूनतम जूम साइज, कम से कम जूम साइज आप कितना कर सकते हैं? तो आपको पता है कम से कम फाइव परसेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम अगर आपसे पूछते हैं तो तीन हजार परसेंट आप मैक्सिमम जूम कर सकते हैं। किसी पालतू जानवर के नाम का पासवर्ड रखना सही है? आपको बताना है किसी पालतू जानवर के नाम का पासवर्ड रखना सही है। ट्रू फॉल्स में जवाब करना है। यहाँ पे क्या होगा आपका राइट आंसर? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि आप किसी पालतू जानवर के पासवर्ड अगर आप रखते हैं तो ये सही नहीं माना जाता है, मीन्स इसको एक्सेस किया जा सकता है, ठीक है। तो किसी पालतू जानवर के नाम का पासवर्ड नहीं रखना चाहिए, ऑप्शन हमारा we correct हो जाएगा। और इस प्रश्न में आपको बताना है फेसबुक मार्केट प्लेस क्या है। फेसबुक मार्केट प्लेस क्या है ये आपको बताना है। क्या होगा सही जवाब? Social market, e commerce, shop या इसमें से कोई नहीं। देखिए जहां पर भी मार्केट शब्द दिया हो वहां पर आप समझ जाओ कॉमर्स है, जहां पर भी मार्केट होगा वहां पर कॉमर्स होगा, ऐसा आप मान लेते हैं। तो यहां पर देखिए चूंकि आपको पता है फेसबुक आपका ऑनलाइन होता है, है ना, इसलिए यहां पर हो जाएगा e commerce option number B. कई बार जो आपका आंसर है वो आपके ऑप्शन पर डिपेंड करता है कि ऑप्शन किस प्रकार का दिया गया है। यहाँ पर ई कॉमर्स दिया गया है जो आपका करेक्ट आंसर है। अगर यहाँ पर दिया होता डिजिटल मार्केट प्लेस, कई बार आपको डिजिटल मार्केट प्लेस भी देखने को मिलता है तो आप उसे भी करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सही हो जाएगा हमारा e commerce, option number B आपका राइट है। यहाँ पर बताना है इंटरनेट क्या है। लोकल नेटवर्क है, नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क यानी कि नेटवर्कों का नेटवर्क है, डेटा है या इसमें से कोई नहीं। तो इंटरनेट है क्या? यहां पर सही जवाब होगा networks of network, option number B, ठीक है। नेटवर्कों का नेटवर्क आपका इंटरनेट कहलाता है। इसका फुल फॉर्म अगर आप कभी आपसे पूछे इसका मतलब हो जाएगा इंटरनेशनल नेटवर्क, ठीक है। किसी डॉक्यूमेंट के पहले पेज पर जाने की शॉर्टकट की बताइए। किसी डॉक्यूमेंट के पहले पेज पर जाने की शॉर्टकट की। हमने अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर लिब्रेऑफिस राइटर की सभी शॉर्टकट की फ्री में अपलोड कर दी हैं, जिन्हें आप लोग ट्रिपल सी स्टडी मटेरियल में जाकर के आ, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और वहां पर ये सारी शॉर्टकट की आपको बताई गई हैं, बहुत ही अच्छे से समझाई गई हैं, तो आप उसे भी पढ़ सकते हैं। अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। किसी डॉक्यूमेंट के पहले पेज पर अगर आपको जाना है तो आपको कंट्रोल के साथ में होम बटन प्रेस करना होता है। कंट्रोल होम से फर्स्ट पेज पर आप आ जाएंगे। वो डॉक्यूमेंट कितना भी बड़ा हो, कितने भी पेज हो उसके अंदर, तो पहले पेज पर आप आ जाएंगे। और अगर आप अंतिम पेज पर जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में फिर आपको एंड बटन प्रेस करना होगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। किसी विंडो में स्क्रॉल बार से क्या करते हैं? किसी विंडो में स्क्रॉल बार से आप क्या करते हैं? टेक्स्ट को स्क्रॉल करते हैं, डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल करते हैं, विंडो स्क्रॉल करते हैं, या इसमें से कोई नहीं। विंडो के अंदर क्या होगा? W I N D O होगा, ठीक है। तो यहाँ कर देते हैं W I N D O W, ठीक है।
तो विंडो स्क्रॉल करते हैं, क्या होगा यहाँ पे? किसी विंडो में स्क्रॉल बार से आप क्या करते हैं, आप डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल करते हैं। ऑप्शन हमारा वी होगा, आप डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल करते हैं। विंडो के किसी भी वर्जन में विंडो अपडेट को पॉज कर सकते हैं। अगर आप विंडो के किसी भी वर्जन में विंडो अपडेट को पॉज करना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं कि आपके पास विंडो का अपडेट ना आए, तो ऐसा कर सकते हैं। तो आंसर होगा बिल्कुल ऐसा आप कर सकते हैं, अपडेट को पॉज भी कर सकते हैं। दुनिया में ई कॉमर्स बहुत तेजी से फेमस हुआ, क्या ये बात सही है? दुनिया में ई कॉमर्स बहुत तेजी से फेमस हुआ, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट हो जाएगा। क्या टेक्स्ट का कलर, साइज, फॉन्ट चेंज करके डॉक्यूमेंट का फॉर्मेटिंग चेंज किया जा सकता है? मींस टेक्स्ट का कलर, साइज और फॉन्ट चेंज करके डॉक्यूमेंट का फॉर्मेटिंग चेंज कर सकते हैं। तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा। डॉक्यूमेंट का फॉर्मेटिंग करने का मतलब डॉक्यूमेंट में आपने टेक्स्ट का कलर चेंज कर दिया, उसका साइज चेंज कर दिया, फॉन्ट का नेम चेंज कर दिया, है ना, तो इसे कहते हैं फॉर्मेटिंग करना। ऑप्शन हमारा पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। लिब्रेऑफिस में फॉन्ट साइज को चार पर सेट किया जा सकता है, जबकि डिफॉल्ट छः होता है। यानी कि लिब्रेऑफिस में जो फॉन्ट साइज होता है, फॉन्ट साइज को चार पर सेट कर सकते हैं, बट डिफॉल्ट छः होता है। क्या ये सही है? तो बिल्कुल आपको बताया था मिनिमम आप कितना कर सकते हैं, टू कर सकते हैं, यानी कि टू सेट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, बट डिफॉल्ट मिनिमम छः ही होता है और मैक्सिमम 96 ही होता है। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, आप लिब्रेऑफिस में फॉन्ट साइज को चार पर सेट कर सकते हैं, लेकिन डिफॉल्ट छः होता है। ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट होगा। आपको बताना है टी एफ टी का फुल फॉर्म क्या होता है। टी एफ टी का पूरा नाम आप सभी को बताना है, इसमें कौन सा सही जवाब होगा। टी एफ टी का मतलब होता है thin film transistor, option number B हो जाएगा। थिन फिल्म ट्रांजिस्टर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट जवाब है। ठीक है, तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। I hope आप सभी को क्लास पसंद आई होगी और जिन बच्चों का कल एग्जाम है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. I hope आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा होगा और जो भी प्रश्न आपको अपने एग्जाम में याद रहे आप हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi study at Gmail dot com पर, या हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर। इसके अलावा आप चाहें तो हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी अपने प्रश्न भेज सकते हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम आईडी है ट्रिपल सी वाई स्टडी। और आज की इस क्लास का पीडीएफ आप हमारी वेबसाइट W W W dot triple C wifi dot com पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी कुछ समय के बाद में ये पीडीएफ अपलोड हो जाएगा। इसका लिंक हम आपके टेलीग्राम पर भी भेज देंगे या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, बाय बाय।